प्यारे बच्चों, मैं आशीष अग्रवाल आप सभी का स्वागत करता हूं विद्या क्लासेस में। बच्चों बच्चों आपको याद होगा हम प्रीवियस लेक्चर्स में तीन यूनिट अपनी कंप्लीट कर चुके थे, ठीक है, आपको याद होगा। और आपको बताया गया था कि पहली यूनिट हमारी आठ नंबर की आती है, दूसरी यूनिट हमारी सात नंबर की आती है, इसमें केवल एक चैप्टर था। पहली यूनिट में हमारे दो चैप्टर थे, ठीक है। और तीसरी यूनिट भी आपकी बोर्ड के एग्जाम में आठ नंबर की आती है, उसके अंदर हमारे दो चैप्टर थे, ठीक है। तो आपके याद होगा। अब उसी प्रोसेस में, उसी क्रम में अगर हम आगे चलते हैं बच्चों, तो आज हमारी यूनिट नंबर चलने वाली फोर, ठीक है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण, ठीक है, तथा प्रत्यावर्ती धाराएं, ठीक, इंग्लिश में ultro sorry electromagnetic induction and alternative current, ठीक है, electromagnetic induction and alternative current. तो बच्चों बोर्ड के एग्जाम में ये वाली जो यूनिट हमारी होती है वो आठ नंबर की आती है, ठीक है। ये बोर्ड के एग्जाम में बच्चों आठ नंबर की आती है। हमारा जो फर्स्ट पेपर होता है बच्चों, जिसमें पाँच यूनिट हमारी हैं, वो पैंतीस नंबर का होता है, ठीक है। टोटल हमारा एग्जाम बोर्ड का सत्तर नंबर का हमें करना होता है वैसे, लेकिन आता नाइन्टी फाइव का है, ठीक है। तो अगर आप इस यूनिट को करते हैं तो आपके बोर्ड के एग्जाम में आठ नंबर पक्के हो जाएंगे। इस यूनिट के अंदर बच्चों हमारे दो चैप्टर जाते हैं। पहला हमारा वैद्युत चुंबकीय प्रेरण इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मैग्नेटिक इंडक्शन, दूसरा हमारा जाता है प्रत्यावर्ती धारा अल्टरनेटिव करंट, ठीक है बच्चों। अगर हम देखें बोर्ड के एग्जाम में तो ये लगभग हमारा चैप्टर चार नंबर के आसपास का जाता है, ठीक है, और ये वाला चैप्टर ही हमारा लगभग चार नंबर के आसपास का जाता है। कुछ इसमें से छूट भी आती है। तो अगर हम ओवरऑल देखें तो ये दोनों चैप्टर हमारे ओवरऑल देखा जाए तो दस नंबर के आसपास का बोर्ड के एग्जाम इनमें से आ जाता है, ठीक है। तो फिलहाल बच्चों आज हम चैप्टर वन स्टार्ट करने वाले हैं इस यूनिट के अकॉर्डिंग। वैसे हमारा एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग बच्चों ये चैप्टर नंबर हमारा जाएगा सिक्स, ठीक है। तो फिलहाल हमारा आज का पहला चैप्टर रहेगा वैद्युत चुंबकीय प्रेरण। इसको थोड़ा ध्यान से आप पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट चैप्टर है और ये आगे भी आपके आने वाले टाइम में काम आएगा, ठीक है बच्चों। चलिए स्टार्ट करते हैं अब। चलिए बच्चों देखिए, आज हमारा जो चैप्टर नंबर चलने वाला है बच्चों, ये यूनिट फोर में जो आपकी आठवीं नंबर की यूनिट है आपकी, उसमें जो चैप्टर नंबर सिक्स चलेगा आपका, वो चलेगा वैद्युत चुंबकीय प्रेरण, ठीक है। इस चैप्टर को बच्चों हम तीन लेक्चर में पूरा करने वाले हैं, ठीक है। और अगर आप ये तीनों लेक्चर हमारे कंप्लीट कर लेते हैं बच्चों, तो आपके हंड्रेड परसेंट बोर्ड के एग्जाम में चार से पाँच नंबर आपके जरूर मिल जाएंगे या आ जाएंगे, ठीक है। तो बच्चों इसमें जो हमारा पहला हेडिंग जाएगा बच्चों, वो जाएगा आपका चुंबकीय फ्लक्स, ठीक है, चुंबकीय फ्लक्स जाएगा, मैग्नेटिक फ्लक्स, ठीक है। अब चुंबकीय फ्लक्स के बारे में अगर बच्चों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे, तो आपके याद होगा बच्चों कि जब हम फर्स्ट यूनिट पढ़ रहे थे उसमें जो हमारा आया था वैद्युत फ्लक्स के बारे में आया था। अगर आपके याद आ रहा हो कि वैद्युत फ्लक्स क्या था बच्चों, वहाँ पे फाई ई से आपने उसको रिप्रेजेंट किया, तो आपने लिखा था ई डॉट ए लिखा था और उसको चेंज करके आपने लिख दिया था ई ए कॉस थीटा, इस तरीके से आपने इसको लिखा था।
अगर आपके याद आ रहा हो तो उसी तरीके से बच्चों यहाँ पर आपका चुंबकीय फ्लक्स रहेगा। तो चुंबकीय फ्लक्स बच्चों यहाँ पर है क्या? चुंबकीय फ्लक्स है कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में स्थित, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में स्थित किसी पृष्ठ से लंबवत गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की कुल संख्या को उस पृष्ठ से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं, चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। ठीक है बच्चों, उसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं? फाई से रिप्रेजेंट करते हैं। इसको कुछ जगह बच्चों फाई से रिप्रेजेंट किया जाता है और कुछ जगह इसको बच्चों हम यहाँ पे फाइव बी से रिप्रेजेंट कर देते हैं, यानी कि फाई और बी बेस में डालते हैं कि फाइव बी से इसको प्रदर्शित करते हैं। तो उसके लिए हमारे पास किस तरीके से होना चाहिए? तो देखो बच्चों हमारे पास किस तरीके से होना चाहिए कि अगर आपके पास में मान लेते हैं कि कोई एक तल होगा, जैसे हमने वैसे दिखा रखा है यहाँ पे कि अगर आपके पास में मान लेते हैं कि कोई एक तल होगा ये वाला इस तरीके से, ठीक है, कोई एक तल आपके पास में है इस तरीके से, और इसको जब इसमें मिला देंगे तो मान लेते हैं कि हमारे पास में कोई एक तल होगा, ठीक है, तो इस तल से गुजरने वाली क्षेत्र रेखाओं की संख्या कि हमारे पास जो क्षेत्र रेखाएं हैं वो कैसे निकलती हैं इस तरीके से, है ना, कि अगर हम देखते हैं यहाँ पे इस तरीके से जो निकल रही होंगे आपकी इसमें से, ठीक है, तो किसी भी तल से गुजरने वाली हाँ यहाँ पर कह सकते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं या चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या, ठीक है। नॉर्मली हमारा फॉर्मूला इसका बन जाता है कि अगर आप देखें यहाँ पर बच्चों कि आपके पास में एक तल है यहाँ पर, तो इस तल से गुजरने वाली जो रेखाएं हैं यहाँ पे देख रहे हैं ना, ये वाली, ये वाली, ये वाली, कि किसी तल से इस तरीके से मान लेते हैं कि कोई तल होगा आपके पास में और इस तल तरीके से अगर कोई रेखाएं गुजरती हैं, ठीक है, तो इन रेखाओं की संख्या को बच्चों यहाँ पर चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। या दूसरे तरीके से हम बच्चों कह सकते हैं कि किसी तल से गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स होगा, किसी तल से गुजरने वाला जो चुंबकीय फ्लक्स होगा, ठीक है, किसी तल से गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स होगा, किसी तल से गुजरने वाला जो चुंबकीय फ्लक्स होगा बच्चों वो क्या होता है कि फाई बी बराबर किसी तल से गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स यानी कि फाई बी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता यानी कि बी और क्षेत्रफल सदिश यानी कि जिस तल से गुजर रहा है उसका क्षेत्रफल सदिश, क्षेत्रफल सदिश क्या होता है ए, कि स्केलर गुणन, स्केलर गुणन कह दो या बिंदु गुणन कह दो या अदिश गुणनफल के बराबर होता है। तो उसका फॉर्मूला बन जाता है बच्चों फाइव बराबर B dot A, vector B dot A, क्योंकि बी जो है यहाँ पर आपकी सदिश राशि होती है, तो उसको खोला जाएगा बच्चों तो आपका बन जाता है यहाँ पर ये बी ए कॉस थीटा, ठीक है। तो अब यहाँ पर दो स्थितियां बन जाती है, जैसे हमारे पास डायग्राम में दिखा रखा है कि पहली स्थिति में क्या है कि आपके पास मान लेते हैं कि कोई तल होगा ये वाला जिसका क्षेत्रफल दिखा रखा है यहाँ पे ए है, ठीक है, इस तल से गुजरने वाली जो क्षेत्र रेखाओं की संख्या होगी वो तल के कैसी होगी यहाँ पर बच्चों, लंबवत होगी। अब जब लंबवत होगी तो उस पर जो क्षेत्रफल सदिश जाएगा, कि आपके पास ये बी तो दिया जा रहा है, लेकिन क्षेत्रफल सदिश बच्चों आपका ऊपर की तरफ जाएगा, है ना। तो अगर आप इसमें देखेंगे तो दोनों के बीच में, दोनों के बीच में क्या होगा, एंगल समांतर बन जाएगा ना, क्षेत्रफल सदिश और वेक्टर भी दोनों पैरेलल हो जाएंगे। जब समांतर हो जाते हैं तो उनके बीच का जो एंगल बन जाएगा जीरो डिग्री बन जाएगा, और कॉस जीरो की वैल्यू बच्चों वन हो जाती है, इसलिए यहाँ से कॉस खत्म हो, हो जाता है और आपका बच जाता है केवल फाइव बराबर बी ए, बी ए यानी कि बी चुंबकीय क्षेत्र और ए क्षेत्रफल सदिश का जो एरिया परिमाण होता है वो आ जाएगा यहाँ पे। लेकिन यदि किसी तल पर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं या चुंबकीय बल रेखा बल रेखाएं जो है चुंबकीय तल से थीटा एंगल पर जाती हैं, तल से थीटा एंगल पर जाती है, तो उस केस में आपको क्षेत्रफल सदिश जो चाहिए होगा, आप देखिए मान लेते हैं आपके पास तल होगा इस तरीके से बी जा रहा है वाला, ठीक है, लेकिन जो क्षेत्रफल सदिश होगा आपके पास में यहाँ पर वो इस तरीके से जाएगा ये वाला, ठीक है। तो अब इसके बीच में जो एंगल जनरेट होगा ये वाला, इस तरीके से जो एंगल जनरेट हुआ है, आपको इसको देखना है कि यहाँ पर जो आपके पास में है ये वाला, ये होगा वेक्टर ए, तो वेक्टर ए और बी के बीच कितना कोण बना, तो देखिए वेक्टर ए ये वाला और बी ये रहा, तो इन दोनों के बीच में जो कोण बना ये वाला, ये थीटा एंगल बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी जो वैल्यू निकल कर आएगी आपकी बच्चों फाइव बराबर बी ए कॉस थीटा निकल कर आएगी, ठीक है। तो यहां तक बात आपके समझ में आ चुकी होगी। तो कुल मिलाकर अगर इसकी डेफिनेशन देखते हैं तो बच्चों हम क्या कह सकते हैं कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में स्थित किसी पृष्ठ से लंबवत, लंबवत यानी कि देखिए परपेंडिकुलर, यानी कि पहले वाले डायग्राम के लिए हम बात कर रहे हैं, लंबवत गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की कुल संख्या को उस पृष्ठ से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं, इसे फाई से प्रदर्शित करते हैं। लेकिन कुछ जगह बच्चे यहाँ पर फाइव बी लगा देते हैं, बी बेस में से डाला जाता है कि बी अगर डाल देते हैं हम तो यहाँ पे मान लिया जाता है कि चुंबकीय क्षेत्र के लिए होगा, यानी कि चुंबकीय फ्लक्स होगा, और अगर बेस में ई जाता है यहाँ पर आपका तो वैद्युत फ्लक्स के लिए आ जाता है बच्चों, ठीक है। तो यहाँ तक बात क्लियर हो जाती है। यदि आपका थीटा एंगल पर जा रहा होता है तल के साथ में, तो उस केस में आपका फॉर्मूला बन जाएगा बच्चों बी ए कॉस थीटा। बात समझ में आ पा रही है आपके, कोई दिक्कत? तो जैसे अगर यहां से अब इसके मात्रक के बारे में बात कर लेते हैं, यहाँ पे हमारे पास मामला जैसे आ चुका है, हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि चित्र ए के लिए है ना, तो चित्र जो हमारे पास में ए है उसके लिए के लिए थीटा वाला कितना हो जाएगा, जीरो डिग्री हो जाएगा, और कॉस जीरो डिग्री की वैल्यू वन हो जाती है, तो आपका आ जाएगा फाइव बी बराबर बी ए आ जाएगा, ठीक है। बात समझ में आ पा रही है आपके? अब यहां से इसके मात्रक के बारे में बात कर लेते हैं कि मात्रक क्या बनेगा इसका, तो बी, बी है आपका चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है बच्चों क्या, न्यूटन बटे एम्पियर मीटर, और ए एरिया, एरिया का मात्रक क्या हो जाएगा बच्चों, मीटर स्क्वायर, ठीक है। एक मीटर से मीटर कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा, न्यूटन पर न्यूटन पर एम्पियर, सॉरी एक कहता ना यहाँ पे आपका, तो आपका बचेगा बच्चों यहाँ पे न्यूटन मीटर पर एम्पियर, ठीक है। या इसका जो दूसरा मात्रक होता है बच्चों वो होता है वेबर। क्या होता है? वेबर, ठीक है। दूसरा मात्रक होता है इसका वेबर, जिसको हम हिंदी में लिख लेते हैं बच्चों यहाँ पे वेबर, ठीक है। तो इसका मात्रक हो जाता है वाला, ठीक। और अगली बात आपको याद रखनी है यहाँ पे कि हमारे पास ये दो डायग्राम दिखा रखे हमने कि चुंबकीय फ्लक्स जो होता है आपका वो एक अदिश राशि होती है बच्चों। चुंबकीय फ्लक्स क्या होता है बच्चों? एक अदिश राशि होती है। जब ये अदिश राशि होती है बच्चों तो उस केस में आपको देखना होगा कि अगर चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या जो है, जो चुंबकीय बल रेखा है वो पृष्ठ में अंदर की तरफ प्रवेश करती है, तो उस केस में चुंबकीय फ्लक्स होगा आपका नेगेटिव, ठीक है। अगर बल रेखाएं अंदर की तरफ प्रवेश करती है तो होगा नेगेटिव, और अगर ये बाहर की तरफ निकलती है तो ये होगा आपका पॉजिटिव, ठीक है। कैसा होगा? पॉजिटिव होगा। बातें समझ आ पा रही है बच्चों आपके? ठीक है। तो डेफिनेशन हो चुकी है, डायग्राम हो चुका है, मात्रक हो चुका है इसके। और उसके बाद सबसे जरूरी अब इसकी वीमा के बारे में बात कर लेते हैं बच्चों कि इसकी वीमा क्या निकल कर आएगी, ठीक है। अब इसकी वीमा के बारे में अगर बात कर लेते हैं बच्चों तो देखिए वीमा क्या निकल कर आ जाएगी इसकी। न्यूटन की वीमा हो जाती है आपकी बच्चों M L T minus K two, ठीक है। मीटर की हो जाएगी एल और एम्पियर की चली जाएगी बच्चों ए, ठीक है। तो सॉल्व करेंगे क्या बन जाएगा, M L two T minus K two A की पावर माइनस के वन। तो ये बच्चों इसकी वीमा भी निकल कर आ चुकी है, ठीक है। तो हमारी डेफिनेशन हो चुकी है, हमारा फॉर्मूला निकल कर आ चुका है, हमारा मात्रक निकल कर आ चुका है, ठीक है। और हम हमारे यहाँ पर इसकी वीमा निकल कर आ चुकी है, ठीक है। तो चलिए बच्चों अब अगला टॉपिक देख लेते हैं। <clears throat> अगला तो जो टॉपिक हमारा जाता है बच्चों आपका, वो जाता है आपका विद्युत चुंबकीय प्रेरण। विद्युत चुंबकीय प्रेरण, विद्युत चुंबकीय प्रेरण। अब बच्चों विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना क्या होती है? मतलब वह घटना जिसमें किसी बंद परिपथ में एक एमीटर लगा के या एक धारामापी लगा के उसमें बिना कोई सेल लगाए, उसमें बिना कोई सेल लगाए या बिना कोई बैटरी लगाए धारा के मान को प्रवाहित कर देना, ठीक है, उस घटना को कहते हैं यहाँ पे विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना। तो उसके लिए बच्चों आपको एक बंद कुंडली चाहिए, यानी कि एक बंद सर्किट चाहिए, है ना। दूसरा इसमें एक आपको धारामापी चाहिए और तीसरा इसमें आपको एक मैग्नेट चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए अगर यहाँ पे देख लेते हैं बच्चों, उसके लिए अगर बच्चों हम यहाँ पे देख के चलते हैं यहाँ पे ये वाला, तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास में एक बंद कुंडली है यहाँ पर, ठीक है, और इसमें हमने एक धारा मापी लगा दिया है। तो अब यहाँ पर देख के आपको देखना है कि इस धारा मापी में कोई सेल नहीं लग रही है, तो इस धारा मापी में करंट किस तरीके से आया। ये करंट देख रहे हैं ना, ये धारा मापी में विक्षेप आ रहा है, तो यानी कि धारा जा रही है, इसमें आप देख पा रहे होंगे एरो लगे हुए हैं, तो धारा आ कैसे रही है। तो उसके लिए आप देखें यहाँ पे हमारे पास में एक मैग्नेट है, ठीक है। तो जब हम किसी मैग्नेट को किसी बंद सर्किट में उसके मतलब पास लाते हैं और दूर लेके जाते हैं, तो जब हम इस चुंबक को इस कुंडली के पास और दूर लेके जाएंगे, तेजी से हम इसको गति करवाएंगे, तो उसको जो इस मैग्नेट से बल रेखा कोई संख्या निकलती है ना, यानी कि जो बल रेखा निकल रही होंगी, तो उस कुंडली से बंद चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने लगता है, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है, होने लगता है। चुंबकीय फ्लक्स अभी आपने पढ़ा कि फाई बी बराबर आपको होता है बी ए होता है, ठीक है। तब यहाँ पे देखिए कि अगर आपके पास में जो एरिया है ए, अगर इसको कन्वर्ट कर लेते हो तो हम लिख सकते हैं कि पाई आर स्क्वायर लिख लेंगे, यानी कि इस कुंडली की रेडियस तो फिक्स होगी तो एरिया फिक्स हो जाएगा। लेकिन अगर आप बी देखते हैं तो बी आपका चेंज हो रहा है। बी चेंज कैसे हो रहा है, क्योंकि लूप बना हुआ है तो बी की जगह यहाँ पर हम लिख सकते हैं म्यू नॉट अपॉन में two into I upon R, यानी कि आई आएगा। अब आई कैसे आएगा, अब आई कैसे आएगा बच्चों, आई होता है आवेश प्रवाह की दर, है ना, आवेश प्रवाह की दर। तो आई की जगह चला जाएगा आई बराबर क्यू अपॉन टी चला जाएगा, ठीक है। अब क्यू क्या होता है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, क्यू बराबर आ जाएगा N E, number of electrons. तो अब हो क्या रहा है बच्चों कि जैसे ही मैग्नेट को इस बंद सर्किट में या बंद कुंडली के पास लाया जाता है तो उससे जो बल रेखाएं निकलती हैं उस बंद बल रेखाओं के अंतर्गत इस धातु के तार में जो इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स रहते हैं, न्यूट्रॉन न्यूट्रल होते हैं, उस पर कोई चार्ज नहीं होता, लेकिन जो प्रोटॉन्स होते हैं, जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उन पर एक चुंबकीय बल काम करने लगता है। जब चुंबकीय बल काम करेगा तो आवेश किसी चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है, तो हम जानते हैं कि उसका जो पथ बनता है वो वृत्ताकार पथ बन जाता है, यानी कि वो वृत्ताकार पथ में गति करने लगता है। और जब आप आवेश को गति करवाते हैं तो उसको समय लगेगा, अब समय लगेगा तो यानी कि धारा बह रही होगी, जब धारा बह रही होगी तो इसका मतलब वहां पे एक चुंबकीय क्षेत्र आएगा, जब चुंबकीय क्षेत्र आएगा तो इसका मतलब वहां पे चुंबकीय फ्लक्स भी आ रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें एक धारा बहने लगती है, ठीक है, इसमें एक धारा बहने लगती है, उस धारा की जो दिशा होती है हमेशा उस करंट का विरोध करते हुए होती है, इसकी वजह से वो उत्पन्न होती है। तो आप देख पा रहे होंगे कि इस मैग्नेट को नॉर्थ पोल जो है इसका हम राइट साइड में लेके आ रहे हैं, तो करंट जा रहा है आपका इस तरीके से, ठीक है। इस करंट को बोलते हैं बच्चों प्रेरित धारा, प्रेरित धारा, जिसकी दिशा हमेशा उस करंट का विरोध करते हुए होती है, इसकी वजह से वो उत्पन्न होती है, ठीक है। तो इसमें आप देख पा रहे होंगे इसकी जो दिशा होगी होगी बच्चों, आप यहाँ पे देख पा रहे हो, तो यहाँ पे हमने लिख रखा है इस तरीके से, ये एन बना रखा है और यहाँ पे एक एरो ऐसा लगा रखा है, एक ऐसा लगा रहा है, यानी कि ये इस तरीके से जा रहा है और ये इस तरीके से जा रहा है, ठीक है। तो अब ये देख के बताइए कि इस, इस केस में यहाँ पर धारा की जो दिशा होगी वो कैसी होगी, घड़ी की विपरीत दिशा में होगी, यानी कि इस केस में जो धारा की दिशा होगी वो होगी बच्चियों आपकी एंटी क्लॉक वाइज होगी, ठीक है। क्योंकि हम इसको पास लेके आ रहे हैं तो धारा आपकी विपरीत जा रही होगी, लेकिन जैसे हम इसको दूर लेके जाएंगे, जैसे हम इसको दूर लेके जाएंगे बच्चों, तो अब ये चुंबकीय क्षेत्र के जाने का विरोध करेगी, इसलिए अब धारा की दिशा हो जाएगी, प्रेरित धारा की दिशा इसकी क्लॉकवाइज, ठीक है, क्लॉकवाइज हो जाएगी। बात समझ में आ रही है आपके? आप देख रहे हो ना, तो यही आपकी प्रेरित धारा होगी। आप देख पा रहे होंगे कि यहां से एरो लगा हुआ है तो ऐसे जा रहा है, ये वाला इस तरीके से जा रहा है, ठीक है। तो आप बात समझ पाए कि यदि किसी बंद कुंडली में कोई धारा पे लगाकर उसके आसपास चुंबकीय क्षेत्र को परिवर्तन, चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन किया जाता है तो कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने लगता है, और चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने से वहां पर दो चीजें उत्पन्न होती हैं, नंबर एक प्रेरित धारा, नंबर दो आपका प्रेरित विद्युत वाहक बल, ठीक है। इस घटना को बच्चों यहाँ पर कहते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना आपकी कहलाती है, ठीक है। इसमें इसका साउथ पोल हो गया, जब उसको पास लाते तो उसका विरोध करता है ये, ठीक है, और उसको जब दूर लेके जाएंगे तो उसका विरोध करता है। यानी कि जब साउथ नॉर्थ पोल को लेकर आएंगे किसी कुंडली के पास तो उस केस में करंट होगा आपका एंटी क्लॉकवाइज। जब नॉर्थ पोल को किसी कुंडली से दूर लेके जाएंगे तो उस केस में उस बंद आपके पास जो कुंडली है उसमें जो करंट होगा आपका, उसकी जो डायरेक्शन होगी क्लॉकवाइज होगी। लेकिन जब साउथ पोल को पास लेकर आएंगे किसी कुंडली में तो उस केस में उसमें जो करंट की डायरेक्शन होगी प्रेरित धारा की वो क्लॉकवाइज होगी, यानी कि क्लॉकवाइज इसमें चली जाएगी, और एंटी क्लॉकवाइज आपकी चली जाएगी जब साउथ पोल को आप दूर लेके जा रहे होंगे, ठीक है। तो आपके ये डायग्राम बने हुए, ये डायग्राम आपको बोर्ड के एग्जाम बनाने होंगे। उसकी डेफिनेशन देख लेते हैं बच्चों यहाँ पर कि इन परीक्षणों से यह निष्कर्ष निकलता है कि इन परीक्षणों से यह निष्कर्ष निकलता है कि जब चुंबक तथा कुंडली के बीच आपेक्षिक गति होती है तो कुंडली में कुंडली में एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, जिसे देखिए बच्चों, जिसे जिसे प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं, इंडक्शन ईएमएफ कहते हैं ना, ठीक है, प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं। यदि कुंडली एक बंद परिपथ के रूप में हो तो उसमें प्रेरित विद्युत वाहक बल के कारण कुंडली में विद्युत धारा प्रवाहित होने लगती है। इस धारा को क्या कहते हैं बच्चों? प्रेरित धारा कहते हैं, ठीक है, बात समझा पा रही है आपके। तथा इस घटना को क्या कहते हैं बच्चों? वैद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना कहलाती है, ठीक है। बात क्लियर हो चुकी है तो आपकी परिभाषा भी हो चुकी है। प्रेरित विद्युत वाहक बल कुंडली के प्रतिरोध कुंडली के प्रतिरोध पर निर्भर नहीं करती, जबकि प्रेरित धारा इस पर निर्भर करती है, ठीक है। तो आपको यहां तक बातें समझ में आ चुकी होंगी हमारी। चलिए अब इसके बारे में फैराडे ने यहाँ पर दो नियम निकाले। विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना पर बच्चों फैराडे ने यहाँ पर दो नियम दिए। इसको बोला जाता है फैराडे का प्रथम नियम, या इसको बोला जाता है न्यूमैन का नियम, है ना, ये दूसरा नियम बोलते हैं इसको, द्वितीय नियम फैराडे का। तो देखिए फैराडे ने विद्युत चुंबकीय प्रेरण के संबंध में क्या नियम दिए।
फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधित नियम, ठीक है। तो इसने यहाँ पर दो नियम दिए, ठीक है। तो पहला जो नियम होता है इसका बच्चों, प्रथम नियम जिसको हम यहाँ पर कहते हैं कि हम बोल देते हैं कि फैराडे का प्रथम नियम लिखिए, है ना, विद्युत चुंबकीय प्रेरण में, तो आपको ये लिखना है। या फैराडे के क्या नियम आए थे, तब भी आपको यहाँ पर यही लिखना होगा। तो उसमें इन्होंने क्या बताया कि जब किसी परिपथ से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में, जब किसी परिपथ से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो उस परिपथ में एक प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है, ठीक है, एक प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। यह विद्युत वाहक बल केवल तभी उत्पन्न होता है, तभी प्रेरित होता है जब तक कि परिपथ से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन, चुंबकीय फ्लक्स में निरंतर परिवर्तन होता रहता है। इस नियम को न्यूमैन का नियम भी कहते हैं, इस नियम को न्यूमैन का नियम भी बच्चों कहते हैं, ठीक है। तो यहां तक बातें आपके क्लियर हो चुकी होंगी, ये इसकी डेफिनेशन थी, ठीक है। अगर इसमें आगे चल के देखते हैं यहाँ पे, तो उन्होंने बताया था कि चुंबकीय फ्लक्स में जो परिवर्तन हम करते हैं तो जो प्रेरित विद्युत धारक बल उत्पन्न होगा उसकी वैल्यू क्या निकल कर आती है, ठीक है। तो देखिए बच्चों इसकी वैल्यू क्या निकल कर आएगी बच्चों यहाँ पर आपकी, <clears throat> माना माना आपके पास में कोई कुंडली है, ठीक है, तो उसमें डेल्टा टी समय अंतराल में चुंबकीय फ्लक्स में जो परिवर्तन होता है वो फाई होता है, ठीक है। माना डेल्टा टी समय अंतराल में अंतराल में अंतराल में <clears throat> किसी कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन डेल्टा फाई होता है, तब उसमें उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल, तो उसकी वैल्यू बच्चों निकल के आएगी ई बराबर के minus delta phi upon delta T, ठीक है। अब बच्चों माइनस क्या है यहाँ पे, तो अब यहाँ से इसकी एक परिभाषा बना सकते हैं कि किसी ब, किसी कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में जो परिवर्तन हम करते हैं यहाँ पे, तो उसमें जो उत्पन्न होता है आपका प्रेरित विद्युत वाहक बल, उसकी वैल्यू क्या होती है। तो प्रेरित किसी कुंडली से बंद है ना, यहाँ पर कह सकते हैं कि फैराडे के प्रथम नियम के अनुसार किसी बंद कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की ऋणात्मक दर के बराबर होता है, ऋणात्मक दर के बराबर होता है। माइनस चिन्ह बस यहाँ पर बच्चों शो करता है कि जो आप इसकी जो दिशा होती है हमेशा उस कारण का विरोध करते हुए होती है जिसके कारण ये उत्पन्न होता है, ठीक है। ये माइनस यहाँ पर केवल ये शो करता है। फिलहाल इसकी परिभाषा अगर यहाँ पर कह सकते हैं, कह सकते हैं कि किसी बंद कुंडली से किसी बंद कुंडली से बद्ध प्रेरित विद्युत वाहक बल चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की ऋणात्मक दर के बराबर होता है, ठीक है। आगे इसमें देख लेते हैं, यदि कुंडली में फेरों की संख्या n हो तब n हो तब क्या होगा, E बराबर माइनस के n del phi upon del T निकल के आ जाएगा, ठीक है। बात समझ में आ पा रही है आपके बच्चों? तो यहाँ पे इस तरीके से लिख लिया जाएगा इसको, ठीक। दूसरा, अगर n को अंदर डाल दें तो E बराबर आपका जाएगा माइनस के माइनस के del n phi upon del T निकल जाएगा। तो जहां पर जो आपका जहां जो आपका एन फाई है इसको बोलते हैं बच्चों फ्लक्स ग्रंथि, फ्लक्स ग्रंथि ग्रंथिताओं की संख्या। एन फाइव को बोलते हैं बच्चों फ्लक्स ग्रंथिताओं की संख्या, ठीक है, फ्लक्स ग्रंथिताओं की संख्या इसको कहते हैं यहाँ पर, ठीक। तो यहाँ से आप इसको इस तरीके से कर सकते हैं। तो हमारा फॉर्मूला बन जाता है बच्चों यहाँ पे हमारा ई बराबर माइनस के डेल्टा, यहाँ पे या तो इसको लगा सकते हैं यहाँ पे, और फाई की जगह बच्चों आपको याद होगा हम फाई की जगह यहाँ पर लिख सकते हैं बी ए, ठीक है। डेल फाई बराबर आपका बी ए भी तो था ना, आपके याद होगा, आपको बताया था स्टार्टिंग में आपको। यहाँ पर आप देख लीजिए, यह आया तो निकला फाई बराबर बी ए। तो यहाँ से अगर हम देखते हैं बच्चों तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं फाई बराबर फाइव बी बराबर यहाँ लिख सकते हैं बी ए, ठीक है, अपनी सुविधा अनुसार जब हम क्वेश्चंस को कर रहे होंगे, ठीक है। चलिए अब अगला देख लेते हैं। फैराडे का जो दूसरा नियम होता है इसको हम लेंज का नियम भी कहते हैं बच्चों। तो देखिए लेंज का नियम कह देते हैं या इसको, या इसको बोल देते हैं विद्युत चुंबकीय संबंधित फैराडे का द्वितीय नियम, ठीक है। तो चुंबकीय प्रेरण की सभी अवस्थाओं में प्रेरित विद्युत वाहक बल, प्रेरित विद्युत वाहक बल, ठीक है, बल की दिशा सदैव ऐसी होती है कि वह उस कारण का विरोध करती हुई करती है जिससे इसकी उत्पत्ति होती है। इसे लेंज का नियम कहते हैं, इसे लेंज का नियम कहते हैं, जो फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण का द्वितीय नियम भी कहलाता है, ठीक है। देखिए दूसरा नियम भी कहलाता है। बात समझ में आ पा रही है आपके? तो ये क्वेश्चंस आपके बोर्ड के एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके बोर्ड के एग्जाम पूछा जाता है। दूसरा, ये लेंज का नियम किस भौतिक राशि के संरक्षण के तुल्य होता है, ये भी आपसे पूछा जाता है। तो लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत, देखिए यहाँ पर ये लाइन को आप याद रखेंगे, ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत पर ये कार्य करता है, ठीक है, principle of conservation of energy, ठीक है। आपको बात समझ आ पा रही है यहाँ तक? तो ये टॉपिक आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, इसको बहुत अच्छे तरीके से याद करेंगे। अब जैसे इस पर कुछ क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं आपसे, तो देखिए जैसे हमसे इस पर दो क्वेश्चन पूछेंगे बोर्ड के एग्जाम में, तो क्वेश्चन किस तरीके से पूछा गया आपसे कि लेंज के वैद्युत चुंबकीय फ्लक्स प्रेरण के नियम नियमानुसार इसमें से क्या सत्य है। लेंज का नियम है ना, तो लेंज का नियम क्या बताते हैं आपको, ऊर्जा का संरक्षण है ना। देखिए देखिए आवेश का संरक्षण, चुंबकीय फ्लक्स का संरक्षण, संवेग का संरक्षण या ऊर्जा का संरक्षण। तो जस्ट अभी हम पढ़े हैं यहाँ पर लेंज के नियम में, यहाँ पर आपको बताया गया है बच्चों ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत, यानी कि ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत पे कार्य करता है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर जाएगा बच्चों वो ऊर्जा का संरक्षण जाएगा। और ये बोर्ड के एग्जाम में देखो दो तीन बार पूछा गया आपसे, ठीक है। दूसरा सवाल, लेंज का नियम किसके संरक्षण नियम के अनुरूप उत्पन्न होता है? तो अभी तो बताया किसके आया था अभी आपका, तो देखिए ऊर्जा के रूप में आया था ना, तो इसलिए बच्चों क्या लिखा जाएगा यहाँ पे आपका, लेंज का नियम किस संरक्षण नियम के अनुरूप उत्पन्न होता है। तो क्या लिखेंगे बच्चों यहाँ पे, आवेश के लिए, सॉरी सॉरी ऊर्जा के लिए लिखा जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी देखिए फिर से आपसे क्वेश्चन पूछ लिया, देखो तीन दो तीन बार बोर्ड के एग्जाम में आया हुआ है कि वैद्युत चुंबकीय प्रेरण का लेंज का नियम लिखिए। अब लेंज का नियम जस्ट आपको कौन सा लिखना होगा, ये वाली जो डेफिनेशन यहाँ पे लिखी हुई है आपको ये पूरी लिखनी होगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मार्क्स हमारे मिल जाएंगे बच्चों, ठीक है।
अब इसमें देखिए ये जो सवाल हमारे पास में है, ये देखिए कितनी बार बोर्ड के एग्जाम में पूछा गया आपसे, ठीक है, कि फैराडे के वैद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधित नियम बताइए। अब जैसे मैंने आपको बताया कि फैराडे ने विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधित दो नियम दिए, जिसको यहाँ पर प्रथम नियम कहते हैं या द्वितीय नियम कहते हैं। प्रथम नियम को न्यूमैन का नियम भी कहते हैं, न्यूमैन का नियम भी कहते हैं, ठीक है, जिसमें हमारा फॉर्मूला आता है ई बराबर माइनस के del phi upon del T, ठीक है। दूसरा लेंज का नियम, ठीक है। तो इसलिए इस क्वेश्चन के आंसर में आपको दोनों नियम लिखने होंगे। तो यानी कि अगर हम यहाँ पे बात कर लेते हैं तो इस केस में आपको यहाँ पर ये वाला नियम आपको लिखना होगा, ठीक है, और साथ में आपको ये पूरा डेरिवेशन देना होगा साथ में इसके, और फिर आपको दूसरे नियम में आपको ये लिखना होगा, ठीक है। ये बोर्ड के एग्जाम में लगभग पांच नंबर या तीन नंबर में आया हुआ सवाल है और एक बार नहीं कई बार पूछा जाता है आपसे बोर्ड के एग्जाम में। तो देख सकते हैं ग्यारह, पंद्रह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस लगभग हर साल आ रहा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत अच्छे तरीके से आप तैयार कर लेंगे। इसी वीडियो में आप, इसी लेक्चर में आप देखेंगे तो स्टार्टिंग में हमारी जो स्लाइड थी उसमें हमने इसके पूरा क्वेश्चंस का आंसर दे रखा है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चैप्टर में ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे तरीके से जरूर तैयार कर लेना है, ठीक है। अगला सवाल देखेंगे बच्चों। <clears throat> अब अगला सवाल आपसे कहता है बच्चों यहाँ पर ये कि पॉइंट थ्री वेबर पर मीटर स्क्वायर, यानी कि बी का मान अगर आपको दे रखा है बच्चों यहाँ पे पॉइंट थ्री वेबर पर मीटर स्क्वायर, तीव्रता के एक समान चुंबकीय क्षेत्र में एक वृत्ताकार लूप रखा है जिसके तल का क्षेत्रफल, जिसके तल का क्षेत्रफल आपको ए दे दिया, कितना है बीस सेंटीमीटर गुना तीस सेंटीमीटर। अब इसको अगर कन्वर्ट कर लेते हैं बच्चों तो वैसे तो हमारी वैल्यू बन जाती है वाली कितनी, बीस सौ तीस यानी कि छह सौ सेंटीमीटर इसका बन जाएगा। अब इसको कन्वर्ट कर लेते हैं तो छह सौ गुना दस की पावर माइनस के चार मीटर स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। अब वैल्यू देखते हैं तो सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस के टू मीटर स्क्वायर चली जाएगी, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब उसके बाद देख लेते हैं लूप से संबंध चुंबकीय फ्लक्स ज्ञात कीजिए। नंबर एक, जब लूप का तल, लूप का तल, वैसे तो इसने एरिया दे रखा है आयताकार फ्रेम में, अगर हम यहाँ पे देखें बच्चों इसने यहाँ पे लिखा ना वृत्ताकार लूप, तो शायद यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट हो चुका है, ठीक है, या क्योंकि वृत्ताकार लूप में यहाँ पे लंबाई और चौड़ाई दे रखी है, ठीक है। अगर एरिया देना था तो इस क्वेश्चन वाले को सीधा सीधा यहाँ पर क्या करना था, एक आयताकार फ्रेम देता, लिखता कि आयताकार फ्रेम है हमारे पास में। खैर चलिए <clears throat> अब देख लेते हैं कि लूप का जो तल होगा यहाँ पे, लूप का तल क्षेत्र के समांतर है, तो उस केस में क्या होगा, लूप का तल क्षेत्र के समांतर, तो उस केस में आपको क्या निकालना है, चुंबकीय फ्लक्स ज्ञात करना है। तो फॉर्मूला आप लगा के चलेंगे बच्चों यहाँ पे, पहली स्थिति के लिए पाई बी बराबर बी ए कॉस थीटा, ठीक है। अब डिपेंड करता है कि थीटा की वैल्यू कितनी ली जाएगी। जैसे इसने लिखा ना लूप का तल क्षेत्र के समांतर है, तो मतलब क्या कहना चाह रहा है आपसे, ये आपसे कहना चाह रहा है आपसे कि अगर आपके पास में मान लेते हैं कि ये आपके पास में एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, ठीक है, इस तरीके से हमने मान लिया कि हमारे पास में एक समान चुंबकीय क्षेत्र है ये वाला, ठीक है। फिलहाल मैं इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग एक लूप ले लेता हूँ, ठीक है। और दूसरा इसने बोला कि इसका जो लूप है आपका, ये लूप है, इस तरीके से लूप आ गया, ठीक है। अब जब ये लूप आ चुका है आपके सामने तो इसका मतलब क्या है कि इसका तल समांतर है, है ना। अब समांतर होने का मतलब है कि एक भी लाइन जो है हमारी ये आपके पास में चला जाता है बच्चों बी, और यह आ जाएगा आपके पास में तल एरिया, ठीक है। लेकिन इस तल से एक भी लाइन हमारी क्रॉस नहीं करती है, क्योंकि हम जो एंगल लेके चलते हैं बच्चों ए के साथ नहीं लेते, हम लेते हैं वेक्टर ए के साथ में। तो यहां से जो बच्चों आपका वेक्टर ए जाएगा आपका, इस पर जो वेक्टर ए जाएगा वो जाएगा ऊपर की तरफ, ठीक है। ये हो गया वेक्टर ए। तो अब अगर आप देखें यहाँ पे बच्चों, अगर वो क्वेश्चन में कहता है कि लूप का तल चुंबकीय क्षेत्र के समांतर है, ठीक है, लूप का तल चुंबकीय क्षेत्र के समांतर, तो हम एंगल जो लेते हैं बच्चों बी और ए के, बी वेक्टर बी और वेक्टर ए के साथ लेते हैं। तो यहाँ पे एंगल कितना जा रहा है बच्चों, 90 डिग्री जा रहा है, ठीक है। तो इस केस में यहां पर जब वैल्यू रखी जाएगी बी बराबर आपका, यहाँ पे जब वैल्यू रखी जाएगी यहाँ पे बी ए कॉस 90, अब कॉस 90 की वैल्यू जाती है जीरो, इसलिए यहां पर चुंबकीय फ्लक्स की वैल्यू निकल कर आपके जाएगी जीरो, यानी कि कोई चुंबकीय फ्लक्स यहां पर नहीं निकलेगा। बात क्लियर होगी। दूसरा ये कहता है लूप का तल क्षेत्र के अभिलंबवत है, लूप का तल क्षेत्र के अभिलंबवत है। अब लूप का तल क्षेत्र के अभिलंबवत का मतलब होगा बच्चों कि ये जो आपको दे रखा है वो इस तरीके से ना देके आपको किस तरीके से दिया जाएगा, आपको इस तरीके से कहना चाह रहा है मतलब वो कि लूप का जो तल होगा आपका वो ये वाला होगा, किसके अभिलंबवत, यानी कि तल के लंबवत। देखिए ये लंबवत आ चुका है। अब जब लंबवत आ चुका है इसका मतलब यहां से एक बल रेखा कुछ गुजर रही है, तो यहां पर जब आप इस पे वेक्टर ए ड्रॉ करेंगे तो वो भी आपका इसी सीध में आगे की तरफ जाएगा, यानी कि ये वेक्टर ए हो गया और ये आपका ए हो गया। तो अब जो एंगल आपका जाएगा बच्चों वो वेक्टर बी और वेक्टर ए के साथ में कितना जा रहा है, theta is equal to zero degree, ठीक है, theta is equal to zero degree जा रहा है। तो जब जीरो डिग्री जा रहा होगा तो उस केस में हमारा कुछ ना कुछ यहाँ पे वैल्यू निकल कर आ जाएगी, ठीक है।
तो सेकंड वाले पार्ट में जब वो कह के चलता है कि लूप का तल क्षेत्र के अभिलंबवत है, तो जब अभिलंबवत होगा तो उस केस में थीटा is equal to कितना जाएगा, जीरो डिग्री। तो उस केस में फाइव बी की वैल्यू कितनी निकल जाएगी, B A cos zero degree. B का मान कितना है बच्चों, पॉइंट थ्री, ठीक है, और ए का मान कितना है, सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस के टू, ठीक है। अब कॉस जीरो की वैल्यू हो जाएगी वन, तो यहाँ से देखिए five B is equal to कितना है, छह अठारह, यानी कि one point eight into ten की पावर माइनस के टू निकल के आ जाएगा। इसका मात्रा क्या बन जाएगा बच्चों, वेबर, ठीक है। तो यहाँ पर ये वैल्यू इसकी निकल के आ जाती है। अब तीसरा वाला केस बच्चों, जब वो कहता है कि लूप का तल क्षेत्र से 30 डिग्री कोण पर झुका हुआ है, 30 डिग्री कोण पर झुका हुआ है, तो उसका मतलब क्या होगा बच्चों, जो कितना कह रहा है वो, लूप का तल क्षेत्र से 30 डिग्री कोण पर झुका हुआ है, तो उसका मतलब वो आपसे कहना चाह रहा है बच्चों कि अगर आपके पास है, मान लेते हैं कि कोई एक लूप होगा, ठीक है, ये लूप मान लिया हमने कि ये लूप हमारे पास में है, ठीक है, ये लूप हो गया, ठीक है। अब यहां से जो बल रेखाएं निकलती हैं बच्चों आपकी, वो जा रही है इस तरीके से, ठीक, ये इस तरीके से जा रही हैं, ये बल रेखाएं आपकी ये जा रही हैं इस तरीके से, इससे गुजरती हुई जा रही है ना, ठीक। तो यहाँ पे वो कहना चाह रहा है आपसे कि अगर ये वेक्टर बी आपके पास में और ये एरिया ए है, और वो कहना चाह रहा है कि लूप का तल थीटा बराबर यहाँ पे तीस डिग्री से जाता है, तो एंगल कितना आएगा? हम एंगल तीस नहीं लेंगे बच्चों, हम जा रहा जो एंगल जाता है बच्चों वो क्या जाएगा, <clears throat> हम जो एंगल लेके चलते हैं बच्चों वो ये वाला लेके चलते हैं, ठीक है, यानी कि ये वेक्टर ए हो गया और वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच में कितना एंगल बना, जब 30 डिग्री के कोण पर झुका हुआ है तो 90 में से माइनस कर देंगे, क्योंकि अभिलंबवत होता है ना वेक्टर ए, तो यहाँ पर जो थीटा वैल्यू जाएगी आपकी वो 90 माइनस तीस is equal to sixty degree जाएगी, यानी कि आप यहाँ पर 60 डिग्री इस क्वेश्चन में वैल्यू को रख के चलेंगे, ठीक है, यानी कि लूप के तल में क्या रखा जाएगा, 30 डिग्री रखा जाएगा, ठीक है, सॉरी 60 रखा जाएगा। तो अब देखिए वैल्यू कितनी निकल के जाएगी इसकी, five B is equal to यहाँ पे आपका आ जाएगा B A cos sixty degree, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे बी की वैल्यू पॉइंट थ्री इंटू टेन की, सॉरी सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस के टू और कॉस आठ के वैल्यू एक बटे दो, ठीक है, ये इससे कैंसिल होगा तीन बार, तीन तीन नौ, यानी कि पॉइंट नाइन इंटू टेन की पावर माइनस के टू वेबर, ये फाइव बी की वैल्यू निकल के जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। यहां तक बात समझ में आ चुकी है बच्चों आपके, ठीक है। तो यहां तक बात अगर आपके समझ में आ चुकी है तो इस तरीके से आप इसको कर लेंगे, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल देख लेते हैं।
अब अगले सवाल में कहता है आपसे कि किसी समय टी पर कुंडली से संबंध ताक्षणिक चुंबकीय फ्लक्स फाई, यानी कि आपको फाई दे रखा है बच्चों, ठीक है, एक वैल्यू दे रखी है, वेबर है, तो समय टी बराबर दो सेकंड पर कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा को ज्ञात करना है दो सेकंड में, ठीक है। तो आपको दे रखा है बच्चों फाई बराबर four T square sorry four T cube four T cube minus के फाइव टी स्क्वायर माइनस के टेन टी प्लस के सत्तर, ठीक है। तो पहला अब यहाँ से प्रेरित विद्युत भाग प्रेरित प्रेरित विद्युत वाहक बल निकालिए, ठीक है। प्रेरित विद्युत वाहक बल तो माइनस के d phi upon d t लगा के चलेंगे फॉर्मूला, यहाँ पे एन नहीं लेके चलेंगे क्योंकि एन यहाँ पे दे नहीं रखा है। अब वैल्यू पुट करेंगे ई बराबर माइनस के डी अपॉन डी टी, अंदर का four T four T cube minus के फाइव टी स्क्वायर माइनस के टेन टी प्लस के सत्तर, है ना। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो वैल्यू देखिए कितनी बन जाएगी बच्चों, माइनस तो बाहर रहेगा, चार तिया बारह टी स्क्वायर, ठीक है, पांच दूनी दस, दस टी, चूंकि दो पहला जाएगा ना एक पावर कम हो जाएगी, ये माइनस के टेन और ये प्लस के जीरो, ठीक है। अब माइनस अंदर खोल देंगे बच्चों तो माइनस के बारह T square minus minus plus हो जाएगा टेन टी प्लस के टेन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए कितना कहा था, टी बराबर दो सेकंड पर, टी बराबर दो सेकंड पर, टी बराबर दो सेकंड पर, तो जहां पर भी टी है बच्चों उसकी जगह दो रख देंगे आप, ई बराबर माइनस के बारह गुना दो का स्क्वायर प्लस के टेन इंटू टू प्लस के टेन, है ना। तो देखिए सॉल्व करेंगे, माइनस के बारह, दो का वर्ग चार चला जाएगा, प्लस के दस दूनी बीस हो जाएगा, प्लस के दस हो जाएगा, तो ये ठीक है बच्चों। तो यहां तक तो बात क्लियर हो रही होगी। अब देखिए गुना कर लेते हैं, बारह चौक अड़तालीस, तो माइनस के हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे बीस प्लस के दस, ठीक है। तो देखिए कितना बचा यहाँ पर, बीस और दस तीस, ई बराबर कितना बचा आपका, वैल्यू कितनी बच जाएगी बच्चों यहाँ पर आपकी, माइनस के अट्ठारह वोल्ट आ जाएगा। अब जैसे मैंने बताया आपको कि माइनस जो था आपका यहाँ पे, माइनस केवल ये शो करता है कि प्रेरित विद्युत वाहक बल की जो दिशा होती है उस कारण का विरोध करती है जिसकी वजह से वो उत्पन्न हो रहा होता है, ठीक है। तो यहां तक बात हमारी क्लियर हो जाती है। अब अगला सवाल देख लेते हैं बच्चों। अब अगले सवाल में जाते हैं बच्चों, ध्यान देंगे। इसमें कहता है कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधित नियम, फैराडे का नियम लिखिए। तो नियम तो बच्चों अपना आप लिख लेंगे, ठीक है। मैं क्वेश्चन देख लेता हूं। एक कुंडली का क्षेत्रफल आपको एरिया दे दिया, कितना है, हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर। जब इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हंड्रेड इंटू टेन की पावर माइनस के फोर मीटर स्क्वायर, सॉल्व करके कितना आएगा, टेन की पावर माइनस के टू मीटर स्क्वायर, ठीक है। दो पावर यहां से कम हो जाएंगी। इसमें फेरों की संख्या कितनी है, फाइव हंड्रेड, पांच सौ फेरों की संख्या है। कुंडली के तल से लंबवत चुंबकीय क्षेत्र पॉइंट वन सेकंड, यानी कि डेल्टा टी सेकंड में डेल्टा टी बराबर पॉइंट वन सेकंड में पॉइंट टू यानी कि बी जो आपका बी वन अगर इसको कंसिडर कर लें पॉइंट टू वेबर पर मीटर स्क्वायर से घटकर शून्य यानी कि बी टू बराबर आपको हो जाता है जीरो हो जाता है, तो उस केस में प्रेरित विद्युत धारक बल को औसत मान यानी कि ई ज्ञात करना है। बात समझ आ रही है आपके? अब देखिए बच्चों, जब ई ज्ञात करना होगा तो ई निकालने के लिए फॉर्मूला क्या लगता है आपका, ई बराबर minus N delta phi upon delta T, ठीक है। अब यहां पर आपको डेल्टा फाई नहीं दे रखा, ठीक है, तो अब जानते हैं बच्चों कि फाई की जगह हम क्या रख सकते हैं, फाई बराबर बी इंटू ए रख सकते हैं। अब बी के मान अलग अलग हैं तो इसलिए इसमें रखा जाएगा माइनस के एन, ठीक है, डेल्टा बी इंटू ए, ठीक, अपॉन डेल्टा टी। यहां से ए को बच्चों बाहर निकाल लेंगे तो N A delta B upon delta T चला जाएगा। अब इसको सॉल्व करने के लिए N into A delta B को लिख लेंगे बच्चों बी टू माइनस के B one upon delta T, ठीक है। अब यहां पर इसका मान रखा जाएगा, तो देखिए मान रखेंगे बस यहाँ पर, तो वैल्यू क्या चली जाएगी आपकी, ई बराबर माइनस के 500 गुना दस के माइनस के दो, ठीक है, बी टू की वैल्यू जीरो, इसके लिए माइनस पॉइंट टू, ठीक है, अपॉन में चला जाएगा पॉइंट वन, ठीक है, समय पॉइंट वन है ना, तो यहां से देखिए बच्चों ये दो पावर आपकी इससे कैंसिल हो जाएंगी, तो यहां बच जाएगा आपका ई बराबर माइनस के फाइव और अंदर बचेगा आपका माइनस के point two upon point one, तो पॉइंट से पॉइंट हट जाएगा, ठीक है, और माइनस से माइनस से कट जाएगा, ठीक है, तो माइनस से माइनस से भी कटेगा तो यहाँ पे ये कैंसिल हो जाएगा। तो देख के बताइए पांच दूनी दस आ जाएगा, यानी कि दस वोल्ट, ठीक है, ये इसका बच्चों आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहां तक बच्चों आपके बात समझ में आ चुकी होगी, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए अगर यहां तक कोई दिक्कत नहीं है बच्चों तो आपसे मिलते हैं फिर अब अगले लेक्चर में, अगले वीडियो मिलेंगे आपसे। आज के लिए बस बच्चों इतना ही, हैप्पी लर्निंग, धन्यवाद।